आज हम बनाएंगे एकदम शादियों और पार्टियों में बनने वाली shahi paneer ki sabji. वही खुशबू, वही टेस्ट, बहुत ही गजब की सब्जी बनती है। आप ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसे हम स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे। यहाँ हमने दो टमाटर लिए हैं, अच्छे लाल टमाटर लीजिएगा, और दो सूखी कश्मीरी लाल मिर्च ली है। इन्हें हम मिक्सर में चलाकर पीस लेंगे और इसका एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। यहाँ हमने दो प्याज लिए हैं, छः से सात लहसुन की कली और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। इन्हें भी हम पीसकर तैयार कर लेते हैं। यहाँ हमने आधा कप काजू लिया है। काजू को मैंने पंद्रह मिनट के लिए गर्म पानी में भिगा दिया था। इसे भी हम दो से तीन टेबलस्पून पानी डालकर अच्छे से पीस लेंगे। तो ये लीजिए, हमने तीनों चीज़ों को अच्छे से पीस लिया है। हमने यहाँ दो सौ पचास ग्राम पनीर लिया है। पनीर को आप अपनी पसंद के हिसाब से कैसे भी कट कर सकते हो। पहले हम पनीर को फ्राई करेंगे। फ्राई करके सब्जी में डालेंगे तो टेस्ट अच्छा आएगा। इसके लिए मैंने पैन में एक टेबलस्पून घी लिया है। इसे अच्छे से फैला लीजिए और ये सारे पीसेज हम इसमें रख देते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा। पनीर पर हम थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल करेंगे ताकि पनीर में टेस्ट भी अच्छा आएगा और पनीर फ्राई होने के बाद टाइट भी नहीं रहेगा। और अब हम मीडियम फ्लेम पर पनीर को हल्का सा गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। पनीर हमारा फ्राई हो चुका है। मैंने इसे बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं किया है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब हम सब्जी बनाते हैं। इसके लिए मैंने तीन टेबलस्पून तेल लिया है। आप कोई भी कुकिंग ऑयल में इसे बना सकते हो। तेल गर्म हो जाने पर हम इसमें एक तेज पत्ता, तीन लौंग, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का और छः से सात काली मिर्च डालेंगे। एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। और अब हम इन खड़े मसालों को लो फ्लेम पर दस पंद्रह सेकेंड के लिए फ्राई करेंगे ताकि खड़े मसालों की खुशबू तेल में अच्छे से आ जाए। मसालों को हमने फ्राई कर लिया है। अब सबसे पहले हम इसमें ये प्याज वाला पेस्ट डालेंगे और हम इसे लगभग पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे, या जब तक इसका कच्चापन नहीं चला जाता है तब तक हम इसे भून लेंगे। तो ये देखिए, प्याज को हमने अच्छे से भून लिया है। जब प्याज अच्छे से भून जाएगा तब हम इसमें काजू वाला पेस्ट डाल देंगे।
काजू वाला पेस्ट डालने के बाद हम इसे लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए भूनेंगे। कंटिन्यू चलाते हुए पकाना है, नहीं तो काजू का पेस्ट तले में लग सकता है। काजू को हमने एक मिनट के लिए प्याज के साथ अच्छे से भून लिया है और अब हम इसमें टमाटर वाला पेस्ट डाल देंगे। पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद मसाले डालेंगे, नहीं तो नीचे जो काजू का पेस्ट है वो चिपक जाएगा। तो पहले हम टमाटर के पेस्ट को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं और अब हम इसमें सारे सूखे मसाले डाल देते हैं। गैस का फ्लेम लो कर दीजिए। सबसे पहले मैं यहाँ आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर या रेगुलर लाल मिर्च भी ले सकते हो, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और यहाँ मैंने आधा छोटा चम्मच नमक लिया है। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से ले सकते हो। पहले हम मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मसालों को मिक्स करने के बाद हमें इस मिश्रण को तब तक पकाना है जब तक कि इसमें से तेल अलग नहीं हो जाता है। तो आप गैस का फ्लेम कभी मीडियम कभी हाई करके इसे कंटिन्यू चलाते हुए पका लीजिए ताकि हमारा कुकिंग प्रोसेसिंग फास्ट हो जाएगा। हमने ग्रेवी को अच्छे से पका लिया है। आप देख सकते हैं कि इसका कलर पहले से डार्क हो गया है और चारों तरफ से तेल भी अलग हो गया है। तो इस वक्त हम इसमें दो टेबलस्पून दही डालेंगे। दही खट्टा नहीं लेना है, एकदम फ्रेश दही लेना है। पहले हम दही को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस का फ्लेम मैंने लो किया हुआ है। इसे कंटिन्यू चलाते रहिए और ये देखिए दही ग्रेवी में अच्छे से मिक्स हो चुका है। दही को मिक्स करने के बाद हम इसमें दो टेबलस्पून दूध वाली मलाई डालेंगे। जो हमारे घरों में दूध आता है उस पर जो मलाई आती है वही मैंने इस्तेमाल की है। यदि आपके पास दूध की मलाई ना हो तो आप फ्रेश क्रीम भी इस्तेमाल कर सकते हो। मलाई और दही को मिक्स करने के बाद हम ग्रेवी को कंटिन्यू चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर कम से कम दो मिनट के लिए पकाएंगे। इससे ग्रेवी में बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आ जाएगा। और ये देखिए दो मिनट पकाने के बाद आप देख सकते हो एकदम दानेदार बहुत ही बढ़िया ग्रेवी बनकर तैयार हुई है। इस वक्त हम इसमें एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे और साथ ही एक चम्मच मैं यहाँ किचन किंग मसाला डाल रही हूँ। आप इसकी जगह गरम मसाला, सब्जी मसाला या पनीर मसाला भी डाल सकते हो। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें फ्राई किया हुआ सारा पनीर डाल देते हैं।
पनीर को पहले ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे। अभी तक हमने इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। मैंने यहाँ लगभग एक कप पानी लिया हुआ है, गर्म पानी लिया है। आपको जितनी भी गाढ़ी पतली ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से इसमें पानी डाल दीजिए, बस गर्म पानी का इस्तेमाल करना है। तो हमने पानी डाल दिया है। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रख के इसे कम से कम तीन चार मिनट के लिए पकाएंगे ताकि पनीर में अच्छा सा टेस्ट आ जाए। हमें तीन से चार मिनट हो गए हैं सब्जी को पकाते हुए और ये हमारी shahi paneer ki sabji बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। लास्ट में हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको देखने से ही समझ आ रही होगी कि ये सब्जी बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई है। ये देखिए इसकी ग्रेवी का टेक्सचर एकदम बहुत ही टेस्टी दानेदार बनकर तैयार हुआ है। आप भी ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।